Hello engineers, welcome to the next session. इस सेशन में देखिए एक छोटा सा ट्यूटोरियल हम लोग करने वाले हैं। स्टार्ट करने से पहले ड्राइंग को हमें अच्छे से रीड कर लेना चाहिए। ये हमारा फ्रंट व्यू, ये हमारा टॉप व्यू, ये हमारा साइड व्यू और ये फ्लेंज का डिटेल दिया हुआ है। ठीक है, तो इसमें हम लोगों को इंटरसेक्ट कर्व का इस्तेमाल करना होगा। हम लोग फ्रंट व्यू से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मैं इस लाइन को बनाऊंगा, ओके, सेंटर लाइन को बनाएंगे, उसके बाद टॉप से इसको बनाएंगे और दोनों को इंटरसेक्ट करेंगे। इंटरसेक्ट करने के बाद एक इस शेप का कर्व जनरेट होगा। उसके बाद हम लोग स्वीप का इस्तेमाल करेंगे, फिर यहाँ पर फ्लेंज लेंगे, फिर यहाँ पर फ्लेंज लेंगे, फिर होल लेके पैटर्न करेंगे। ये इसके सारे प्रोसेस होंगे। ठीक है, तो चलिए मैंने क्रियो पैरामेट्रिक को स्टार्ट कर लिया है। इनिशियल सेटिंग्स मैंने कर रखे हैं पहले से ही। एक नया फाइल लेता हूँ, यहाँ से इसको अनचेक करूँगा, ओके करूँगा। यहाँ से एम एम एन एस ले लेते हैं, ओके करते हैं। सबसे पहले ड्राइंग को देखिए, इसको हम शुरुआत करने वाले हैं फ्रंट से, यानी इस साइड से। तो हमें फ्रंट प्लेन लेना होगा, यानी इस प्लेन को लेना होगा, स्केच में जाना होगा। देख लीजिए, उसके बाद आप यहाँ गौर से देखो, इसको ऐसा और ऐसा लाइन लेना है। मतलब एक लाइन लेता हूँ यहाँ से ऐसा और फिर ऐसा, मिडिल माउस मिडिल माउस। अब यहाँ पर पूरे डायमेंशन हमें डालने होंगे। देख लीजिए, ये टोटल हमारा हाइट है 60 का, ये हमारा 30 का, यहाँ से यहाँ तक 65 का, तो वो हमें डालना होगा। यहाँ से यहाँ तक का हमारा 60 हो जाएगा, यहाँ से यहाँ हमारा 65 हो जाएगा, ओके। और ये हमारा 30 का है, तो यहाँ पर आप 30 डाल दो, ओके। और यहाँ पर हमें एक फिलेट लेना होगा, यहाँ से आप फिलेट ले सकते हो। इसका रेडियस कितना है ये देखिए 25, तो हमें जो रेडियस डालना है वो 25 डालना है। अच्छा, अगर ये उल्टा सीधा हो रहा है तो हम इसको ज़रा ऊपर लेंगे। ये लगता है थोड़ा सा टेढ़ा हो गया है, कंट्रोल जेड प्रेस करता हूँ और ये हम 60, ये हमारा 65, कोई इश्यू नहीं है। मैं पहले इसको यहाँ से यहाँ तक कितना डालता हूँ, 30 का, ये देख लीजिए। तो ये हम 30 का डाल दिए और यहाँ से यहाँ तक हम 60 का लेंगे, ये 60 का ही है। चलो इसको भी हम लॉक कर लेते हैं, ओके। और ये हम लेंगे 25। चलो हमारा स्केच अभी परफेक्ट आ गया। ठीक है, ओके, ये हमने लिया है फ्रंट प्लेन से। ये देख लीजिए किसके ये, ये हमारा पैरेलल किसके आ गया, तो पैरेलल की ज़रूरत तो नहीं है, बट ये हमारा चलो ठीक ठाक ही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। हमने पूरे डायमेंशन तो डाल ही दिया है, है ना, जो यहाँ पर दिया हुआ था वो सारे डायमेंशन हमने डाल दिया है। ओके ओके कर देते हैं, कंट्रोल प्लस डी। अब हमें लेना है टॉप से, यानी इस प्लेन को सेलेक्ट करेंगे और स्केच में जाएंगे। अब ज़रा गौर से देखिए, यहाँ से हमें क्या लेना है, ये वाला लेना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ से हम एक लाइन लेंगे ऐसा, फिर इधर से हमें एक लाइन लेनी है कुछ इस तरह से। अब चलिए पूरा डायमेंशन डालते हैं। उससे पहले मैं यहाँ फिलेट डाल देता हूँ, ऐसा नहीं पिछले बार जैसा हमारा एरर हो जाए। चलो ये डालने के बाद ही हम डायमेंशन डालेंगे, ठीक है। तो सब तो क्लियर ही है। यहाँ से यहाँ तक 65 लेना है, यहाँ से यहाँ तक 50 लेना है। ये लिया डायमेंशन, यहाँ से यहाँ तक 65, यहाँ से यहाँ तक हमें 50 लेना है। ओके, ये देख लीजिए 20 है और ये फिलेट 25 है, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक 20 और फिलेट हमें लेना है 25। ओके, आप चाहें तो यहाँ पर कंस्ट्रेंट्स को ऑफ कर सकते हो। ये दो अलग-अलग प्लेन में हमने अलग-अलग स्केच ड्रॉ किया है। थोड़ा मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, ये देख लीजिए। अब हम इन दोनों स्केच को इंटरसेक्ट करेंगे। तो मैंने पहले इसको सेलेक्ट किया, फिर इसको सेलेक्ट किया और यहाँ पर इंटरसेक्ट है। ये देख लीजिए, ये इस तरह का कर्व जनरेट होके आ चुका है। एक बार फिर से देखिए, इसको सेलेक्ट कर लो, कंट्रोल प्रेस करके इसको सेलेक्ट करो और यहाँ पर देखिए इंटरसेक्ट है, ये मैंने पढ़ाया हुआ है लेक्चर में, ये ले लीजिए। बस यही कर्व हमें चाहिए और बिना इंटरसेक्शन के ये नहीं बनेगा। अब हमें क्या करना है, इस कर्व को सेलेक्ट करना है और स्वीप में जाना है। यहां से आप स्केच में जा सकते हो, नो प्रॉब्लम। अब जरा गौर से देखिए कितना लेना है। ये अंदर वाले दिया हुआ है 15 का डायमीटर और ये बाहर वाला दिया हुआ है 17 का, ठीक है। तो दो सर्कल हम ले सकते हैं। यहां पर हम लेंगे एक दो, एक का डायमीटर 15 रहेगा, दूसरे का डायमीटर 17 रहेगा। ओके, और ये हमारा काम हुआ कंप्लीट। सी, ये देख लो, है ना कमाल का। तो मैंने आपको बताया था कि बाबा इस तरह का काम करने के लिए हम लोगों को इंटरसेक्शन की ज़रूरत पड़ने वाली है। ओके, चलिए अब फ्लेंज बनाएंगे हम लोग। ये देख लीजिए नीचे वाला पूरा डायमेंशन दिया हुआ है, नंबर ऑफ होल्स 12 दिया है, डायमीटर 2 का है, पीसीडी कितने का है, पीसीडी नहीं दिया है, 25 लेना होगा टोटल। यहाँ पर रेडियस दिया है एक साइड का 12.5, तो पूरा हो गया 25, ठीक है। नथिंग टू वरी, मैं यहाँ से स्टार्ट कर लेता हूँ, एक्सट्रूजन में जाऊँगा और मैं यहाँ से कॉन्सेंट्रिक सर्कल लूँगा, अंदर वाले से एक और बाहर वाला लूँगा। ओके ओके, ठीक है। डायमीटर कितना है, 30 का है, ये हम 30 लेंगे। ओके, कंट्रोल प्लस डी, इसको ऊपर लेके जाना है हमें इस तरह से। कितना लेना है, 3 एम एम, तो यहां से हमें 3 एम एम डालना होगा। फिनिश। और उसी तरीके से इस साइड भी लेना है, इसको सेलेक्ट करेंगे, एक्सट्रूजन में जाएंगे, यहां से हम कॉन्सेंट्रिक सर्कल लेंगे और बड़ा वाला लेंगे। यहां पर आप 30 डायमीटर ले लो। ओके, कंट्रोल प्लस डी, इसको फ्लिप करो, 3 ले लो एंड then okay. सी, उसके बाद आप होल ले लीजिए। इसके लिए हमें थोड़ा डेटम्स को ऑन करना होगा, नो प्रॉब्लम। एक्सिस भी यहाँ पर आ चुका है, प्लेन भी आ चुका है, नो इशू। अब चलिए हम लोग होल लेते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमें कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आप होल ले लो। यहाँ पे एक रेफरेंस डायरेक्ट मैं एक्सिस के साथ दूंगा और एक मैं इसके साथ दूंगा, ठीक है। अभी आप यहाँ पर जाइए, इसको डायमीटर ले लीजिए, ये हम 25 लेंगे और यहाँ से आप एंगल डिसाइड कर लो, ये 90 डिग्री का रहेगा और ये डायमीटर 2 रहेगा और ये रहेगा मेरा up to next. Finally done. और इसको हम पैटर्न करेंगे, यहां से पैटर्न 12 मेंबर लेना है, एंगुलर एक्सटेंट, ओके। सी, ये हमारा काम हुआ कंप्लीट। इधर से भी वही काम करना है, होल सेलेक्ट करूंगा, एक रेफरेंस मैं एक्सिस के साथ दूंगा, यहां से डायमीटर ले लो, ये लेंगे 25 का, दूसरा रेफरेंस मैं इसके साथ ले लेता हूं, ये लेंगे 90 डिग्री का, डायमीटर is correct 2 M M, यहां से आप टू नेक्स्ट कर दो, से ओके। ये लिया मैंने पैटर्न, ये लिया मैंने एक्सिस, और यहां से अगेन हम 12 डालेंगे और यहां से angular extent and then okay.
देख लीजिए ये मेरा पाइप बनके हो गया तैयार। इन सबको मैं ऑफ कर देता हूँ, इसको भी ऑफ कर देता हूँ। ये देख लीजिए, सिंपल था ना। जो फर्स्ट स्केच लिया गया था इंटरसेक्शन वाला, इसको आप हाइड कर दीजिए। अब इसमें आपको और क्या बोला गया है, बोला गया है रिमूव ऑल शार्प एजेस, मतलब जो भी शार्प एजेस है उन सबको रिमूव करना है। मतलब यहाँ पर हमें फिलेट वगैरह लेना होगा, कोई इशू नहीं है, मैं यहाँ पर अपने मर्जी का ले सकता हूँ। यहाँ पर मैं ज़्यादा नहीं लूँगा, वन का ले लेता हूँ चलो। और कंट्रोल प्रेस करके यहाँ पर भी आप वन ले लो एंड से okay to it, control plus D. यहाँ से हम आउटो राउंड्स ले सकते हैं 0.25 एंड से ओके टू इट। ये कोई कंपलसरी नहीं है। ये हमारा पार्ट हो गया कंप्लीट। तो इस तरह के काम के लिए हम लोगों को इंटरसेक्शन का यूज़ करना होगा। दो अलग-अलग प्लेन में अलग-अलग स्केच बनाना होगा, फिर उन दोनों स्केच को इंटरसेक्ट करके एक कॉमन कर्व जनरेट करना होगा। उसके बाद आप स्वीप ले लेना, उसके बाद बाकी का काम आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से हम इसको कलर ले लेंगे, जैसा चाहें वैसा लीजिए आप। ये कलर ले लो एंड से ओके टू इट. सी, ये देख लो कैसा दिख रहा है। तो इस तरह के काम की आपको प्रैक्टिस रहनी चाहिए, ठीक है। मिलेंगे फिर अगले सेशन में। इसको मैं सेव कर लेता हूँ, कंट्रोल प्लस डी। इसको एक बार आप भी बना के देखो, ठीक। चलिए मिलते हैं फिर अगले पार्ट में।